हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है। स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ mooli ke patte ke pakode की recipe. मूली के जो साग होता है ना, हम उससे पकोड़े बनाएंगे। बहुत टेस्टी ये पकौड़ा बनता है, बहुत क्रिस्पी। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी है। इसे बनाना बहुत आसान है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप एक बार video को last tak ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा mooli ke patte ke pakode की recipe. तो चलिए हम बनाते हैं mooli ke patte से टेस्टी पकोड़े। सबसे पहले हम यहाँ पे mooli ke patte ले लिए हैं। इसे अच्छे से हम साफ कर लिए हैं। मोटा वाला जो पार्ट होता है ना, उसे हम हटा दिए हैं। अब इसे हम महीन चॉप कर लेंगे। तो सबसे पहले हम mooli ke patte को चॉप कर लेंगे। यहाँ पे हम mooli ke patte को चॉप कर लिए हैं, आप देख सकते हैं कैसे चॉप करना है। अब इसमें हम डालेंगे एक हरी मिर्च को महीन चॉप करके रखे हुए हैं, वो इसमें डाल लेंगे। तीखा आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। इसे लंबे शेप में हम कट करके रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं कैसे। तो प्याज इसमें हम डाल लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन। इसे हम कूट के रख रहे हैं, आप चाहे तो इसे चॉप करके भी रख सकते हैं या पेस्ट भी रख सकते हैं। आधा कप हम इसमें बेसन डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। अजवाइन डालेंगे थोड़ा सा क्रश करके, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। टेस्ट के अनुसार नमक मिला लीजिए। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पहले प्याज को तोड़ लेंगे, अलग कर लेंगे प्याज को, आप देख सकते हैं कैसे। तो पहले हम पूरे प्याज को तोड़ लेते हैं, उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे। पूरे प्याज को हम तोड़ लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, दो ढाई चम्मच के करीब हम इसमें पानी डाल लेंगे और पानी डाल के इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हम इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब हम पकौड़ी बनाएंगे। गैस ऑन करके हम कढ़ाई में तेल चढ़ाए हुए हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है तो गैस को हम सिम कर लिए हैं। अब इसमें हम पकौड़े डाल लेंगे। जैसे भी पकौड़े बनाना चाहते हैं आप, जिस भी शेप में उसे बना सकते हैं। एक बार में जितने आ पाएंगे पकौड़े उतने पकौड़े हम इसमें डाल लेंगे और इसे स्लो टू मीडियम आंच पे आप फ्राई कीजिएगा, तभी ये क्रिस्पी बनेगा। इसे अच्छे से पलट के दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक आप फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं।
तो पूरे पकोड़े को हम निकाल लिए हैं। सेम प्रोसेस से बाकी बचे हुए बैटर से भी हम पकोड़े बना लेंगे। गैस का फ्लेम आप स्लो टू मीडियम ही रखिएगा, हाई नहीं रखिएगा, नहीं तो ये क्रिस्पी नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे मेरे पूरे पकोड़े बन गए हैं। आप इसे अपने मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सबके साथ बहुत टेस्टी लगता है, बहुत टेस्टी बनता है ये। अगर आपको साग पसंद है ना तो आपको ये पकौड़े बहुत पसंद आएगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मूली के पत्ते से आप एक बार पकौड़े ज़रूर बनाइएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट video में।